आज मैं आपको इस वीडियो में नौाइज का जो स्मार्ट ग्लासिज आए हैं उनके बारे में डिटेल में बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है, कैसे इसको हम कनेक्ट कर सकते हैं, इसके क्या-क्या फीचर्स है, ये कैसा दिखता है इस सभी कुछ में आपको एक ही वीडियो में बताने वाला हो तो आप मेरे साथ इस वीडियो में अंतक जुड़े रहे तो आप देख सकते हैं ये है noise का smart glasses ये इस तरह की packing में आता है ये देख सकते हैं अब हम इसे देखते हैं कि अंदर से दिखता कैसे है तो सबसे पहले अंदर box में हमने देखा कि इसके साथ हमें charging cable मिली है ये देख सकते हैं इसके साथ हमें एक cloth मिला है चश्मे को साफ करने के लिए और ये है ये है वो चश्मा noise का smart glasses है ये देख सकते हैं इसकी लुक देख सकते हैं फ्रंट लुक है और ये इसकी पूरी लुक देख सकते हैं ये इस तरह दिखता है ये noise का temple है आप देख सकते हैं इसमें speakers दिये हुए हैं इसमें से volume आती है जब हम इसको पहन लेंगे और पीछे से देखते हैं तो ये इसका charging का port दिया हुआ है यहां से charging होगी और इस साथ ही में थोड़े से speakers यहां पर दिये हुए हैं और same ही उसी तरह से ही दूसी तरफ से भी ऐसा ही है यहां पर ये charging ports है और ये speaker दिया हुआ है ये देख सकते हैं तो ये है noise का smart glasses अब हम इसे connect करके देखेंगे कि ये Bluetooth से कैसे connect होता है और इसकी volume कैसी आती है वो भी मैं सब आपको इस वीडियो में बताता हूँ तो अब हम देख लेते हैं कि जो noise का smart glasses है mobile phone के साथ कैसे connect होता है और उसकी कैसी volume है वो सभी कुछ देख लेते हैं अगर connect ने के लिए सबसे पहले आप इसे खोलेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक light blink हो जाती है इसका मतलब यह scan कर रहा है अब यह देख सकते हैं scan करने के बाद आपने अपना जो Bluetooth का यह option है यह खोलना है इसमें यहाँ पर जो लिखा हुआ आएगा देखें noise i1 इस पर click कर देंगे तो यह लिखा हुआ आगया connected for calls and audio इसमें battery भी बताता है कि इसमें कितनी battery है remaining अभी 60% battery remaining भी है तो हम इसमें done कर देंगे यह तो हो गया हमारा connect अब हम इसकी volume देखते हैं कि सुनते हैं कि कैसी आती है तो कोई भी हम इसमें song play कर लेते हैं यह जो noise का smart glasses है अब यह पूरी तरह से phone के साथ connected है इसमें जो मैं सुन पा रहा हूं song की volume आ रही है तो सुनने में अच्छा लग रहा है लेकिन volume अगर हम full पे भी करें तो volume थोड़ी low लगती है कम लगती है और साथी साथ चश्मा जब हमने यह लगाया हुआ है काफी ज़्यादा भारी है और यह छोटे face के लिए तो यह लगता है मुझे छोटा जिसका चेहरा उसके लिए जिसका थोड़ा सा बड़ा चेहरा है या heavy चेहरा है उसी के लिए यह थोड़ा सा comfortable रहेगा चश्मा मुझे थोड़ा सा यह जो है भारी लगा क्योंकि इसके जो temples है काफी ज़्यादा heavy बनाए हुए क्योंकि इसमें speakers और जो सारी चीज़े दी गई है इस वज़े से थोड़ calls के लिए भी try करा मतलब इसको पहनने के आद मैंने अपनी phone calls लिए तो जो phone calls की quality है वो ठीक है बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आने वाली लेकिन उसका volume जो है compare करे जो गाने सुनते उससे थोड़ा सा तेज है volume आपको clear सुना ही देगा तो इसका मतलब है यह product जो है value for money हो सकत है लेकिन यह सबकी अपनी अपनी राय है लेकिन मुझे चश्मा थोड़ा सा भारी लगा लेकिन कुछ देर पहनने के बाद मुझे थोड़ा comfortable भी लगने लगा है तो आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो इसे like and share भी जरूर करें